आपको फर्स्ट टाइम कोई ट्रिक देखना है तो मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आपको ऑलवेज फर्स्ट टाइम ट्रिक देखने को मिलेगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा इंफॉर्मेशन मैं आज आपको दूंगा। इस टेलीग्राम पे भी मैंने अपडेट दे दिया कि देखिए अभी एस, अभी एसबीआई का बहुत सारी credit card, जैसे एसबीआई सिंपली क्लिक हो गया, Cashback credit card जो अभी आसानी से विदाउट इनकम प्रूफ मिल रहा है, वो भी फेस्टिवल के लिए आपको एसबीआई आपके सिबिल के बेस पे इंस्टेंट अप्रूव करके दे रहा है। तो अभी बहुत बड़ा मौका है, वो मैं ऑलरेडी टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया। अगर आपके पास एसबीआई का सिंपली क्लिक credit card या कोई भी एसबीआई का credit card नहीं है, मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आज ही अप्लाई करके आपके मन पसंद एसबीआई का credit card लीजिए, क्योंकि ये बहुत बढ़िया एक मौका दे रही है फेस्टिव सीजन के लिए। और सेकेंडली मैंने कहाँ पे ये अपडेट दिया, मैं टेलीग्राम पे, जी हाँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आज ही आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि अगर इस तरह कोई भी बाग या कोई भी लूट का ऑफर, कोई भी credit card का ऑफर और कोई भी credit card bill payment का ऑफर, सारे कुछ आपको मेरा इस टेलीग्राम पे देखने को मिलेगा। हर दिन मैं अपडेट देता हूँ, हर पल आपको मैं अपडेट दूंगा। हाय, मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। आपको बताऊंगा एक credit card से दूसरा credit card का बिल पेमेंट कीजिए, वो भी आपको फाइव परसेंट Cashback मिलेगा। कोई भी credit card वर्किंग है, उसमें प्रीपेड कार्ड भी आप वर्किंग है, मतलब सारे कुछ वर्किंग है। तो और ये भी कहाँ से हो रहा है, सारे कुछ वीडियो ध्यान से देखिए। और फर्स्ट टाइम ये सारे सेफ्टी ट्रिक भी मैं बताऊंगा, तो वीडियो स्किप करके मत देखिए, तो आपका ही लॉस हो जाएगा। तो इसके लिए ये आपको जाना है आपको क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद देखिए आपको यहाँ पे लिखना है IDFC first bank BBPS bill pay. ये आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ऑफिशियल है। तो जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे तो इस तरह होगा। उसके बाद इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपका पेज इस तरह ओपन हो जाएगा। आईडीएफसी में आपका अकाउंट हो ना हो कोई बात नहीं, आईडीएफसी में कोई अकाउंट मतलब मैंडेटरी नहीं है कि मेरा आईडीएफसी में अकाउंट नहीं है तो सर मेरा तो बिल पेमेंट नहीं होगा, ऐसा कोई नेसेसरी नहीं है। जिसके पास अकाउंट नहीं है वो भी ये आप यूज कर पाएंगे। तो उसके बाद आपको इस तरह कैटेगरी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका नेम देना है, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी देना है, यहाँ पे आपका जो आपका credit card कोई भी आप नेम पे आईडी मोबाइल नंबर ये दीजिए। देने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको चूज करना है सिलेक्ट। चूज करने के बाद जो स्टेट है वो स्टेट आपको देना है। जैसे मैं वेस्ट बंगाल में हूँ तो वेस्ट बंगाल दे दिया। इस तरह से आपको देने के बाद सिलेक्ट बिल कैटेगरी, यहाँ पे आपको credit card को चूज करना है। Credit card, credit card को चूज कीजिए। करने के बाद सिलेक्ट, फिर से स्टेट सिलेक्ट, इसको सिलेक्ट करना है नेशनल।
उसके बाद बिलर नेम, यहाँ पे आपको कौन सा Credit Card, तो देखिए अभी कोटक और एसबीआई ने मैंने ट्राई किया था, कोटक में एक दिन के बाद होता है, एसबीआई में इंस्टेंट हो रहा है, तो मैं आपको बोलूंगा यही चूज करने के। तो यहाँ पे आप लिखिए एसबीआई, जैसे आप लिखेंगे इस तरह कोड आ जाएगा। देखिए एसबीआई कार्ड आ गया, इसको सिलेक्ट किया, उसके, उसके बाद प्रोसीड। अभी देखिए जो Credit Card का बिल पेमेंट करना है एसबीआई का, उसका फोर डिजिट आपको डालना है। उसके बाद मोबाइल नंबर, जो Credit Card में जो मोबाइल नंबर है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिए। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, करने के बाद बिल इस तरह फेस हो जाएगा, बिल फेस हो जाएगा आपका Credit Card का किसके नाम पे है सारे कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। ध्यान से यहाँ पे देखिए, अभी SBI cash, SBI credit card में एक्स्ट्रा पेमेंट मतलब बहुत ज्यादा पेमेंट नहीं ले रहा है। आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा मैक्सिमम, देखिए परमिसेबल अमाउंट, मतलब इस अमाउंट से ज्यादा आपको पेमेंट नहीं करना है। जो अमाउंट यहाँ पे शो होगा उसी अमाउंट तक आपको पेमेंट करना है, उससे ज्यादा अगर पेमेंट करेंगे तो आपका रिफंड हो जाएगा। सेकेंड, ध्यान से देखिए यहाँ पे सेकेंड आपका बिल जैसे फेच हो गया सारे कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। फर्स्ट टाइम यहाँ पे देखिए बेस बिल अमाउंट, इसको आपको टिक कर देना है। जैसे ही आप टिक करेंगे, करने के बाद आप देखिए क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट बेस, इसको आपको टिक कर देना है। जैसे ही आप टिक करेंगे उसके बाद आप यहाँ पे जीरो हो गया, मतलब यहाँ पे आपको अमाउंट देखने को मिलेगा। फर्स्ट आप वन रुपीस यहाँ पे सेंड कीजिए, मतलब वन रुपीस पहले ट्रांजैक्शन कीजिए। तो टोटल अमाउंट यहाँ पे पेबल वन वन कर दिया मैंने। उसके बाद payment mode IDFC first net banking, इसको इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास इस तरह ऑप्शन आएगा, आदर्श बैंक नेट बैंकिंग, इसको ही चूज करना है। Credit Card चूज नहीं करना है, नहीं तो आपका रुपया फंस जाएगा। IDFC first bank debit card ये भी चूज नहीं करना है। आदर्श बैंक नेट बैंकिंग इसको आपको चूज करना है। ध्यान से देखिए, इसको चूज कीजिए। करने के बाद जैसे ही आप चूज करेंगे इस तरह फेस हो जाए। मैंने आपको क्या बोला था वहाँ पे, यहाँ पे आपको टिक देने के लिए बेस बिल पे अमाउंट, इस पे जैसे मैं टिक दिया उसके बाद यहाँ पे एडिट करके मैंने फर्स्ट वन रुपीज डाला। तो वन रुपीज डालने के बाद payment mode Adarsh debit card इसको चूज करके मैं प्रोसीड में क्लिक किया। आप पहले वन रुपीज कीजिए, ज़्यादा फास्ट टाइम मत कीजिए, वन रुपीज करके देखिए आपका हो रहा है कि नहीं। हंड्रेड परसेंट हो रहा है, फिर भी आप, आप पहले करके देखिए। उसके बाद इस तरह पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद वॉलेट ऑप्शन को आपको चूज करना है। पेयू का आपका वॉलेट गे, पेमेंट गेटवे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ओला मर्चेंट पे बहुत ज़्यादा मर्चेंट है, तो मैं आपको मर्चेंट के बारे में details बताऊंगा। अभी देखिए जिसके ओला मनी में प्रॉब्लम है नहीं है वो ओला मनी छोड़ दीजिए, आप फोन पे को चूज कीजिए। मैंने फोन पे में एक रुपीज़ किया, फोन पे को चूज कीजिए। करने के बाद आप फोन पे में जो मोबाइल नंबर वो डालिए। डालने के बाद यहाँ पे आप जाके सेफ्ट कार्ड अगर है या फोन पे में बैलेंस है वॉलेट पे तो वो यूज हो जाए, नहीं तो जो भी कार्ड नंबर, जो भी प्रीपेड कार्ड, जो भी Credit Card वो डाल के आप पेमेंट कर दीजिए। तो आपका, आप देखेंगे इस तरह वन रुपीज़ आएगा, वन रुपीज़ आपका पेमेंट हो जाएगा। ठीक है, जैसे मैंने वन रुपीज़ पेमेंट किया था, देखिए इंस्टेंट मेरा S B I credit card में आ गया। ठीक है, मैंने पेमेंट किया था एस बी आई कार्ड से और मैंने पेमेंट भी लिया एस बी आई कार्ड, मतलब इस Credit Card में मैंने ए वाला Credit Card से पेमेंट किया था, ए वाला Credit Card से इस Credit Card में मैंने ले लिया, credit card to credit card मैंने ट्रांसफर हो गया। अभी देखिए, अभी बात है फाइव परसेंट Cashback या फोर परसेंट Cashback आप कैसे लेंगे, वो भी ध्यान से सुनिए। इस टाइम मैं ओला मनी को चूज किया, ओला मनी जिसका ओला मनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है वो ओला मनी को चूज कीजिए। ओला को जैसे आप चूज करेंगे, रजिस्टर मोबाइल नंबर दिए, प्रोसीड क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद एंटर ओटीपी, ओटीपी डालिए। डालने के बाद वन रुपीज़, पहले वन रुपीज़ आप पेमेंट कीजिए। वन रुपीज़ पेमेंट करने के टाइम आपको यहाँ पे Credit Card या डेबिट कार्ड जो बता रहे तो आप प्रीपेड कार्ड भी यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। तो Credit Card मैंने डाल दिया। दिस टाइम मैं डाला S B I cashback credit card, यहाँ पे डाला और पैसे यहाँ पे हम, मैं पे वन रुपीज़ कर दिया और कार्ड को यहाँ पे सेव कर दीजिए। ट्रिक सुनिए, कार्ड को यहाँ पे सेव कर दीजिए। आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखा है सेव करने के लिए, तो सेव कर दीजिए। जैसे सेव हो गया, यहाँ पे मर्चेंट नेम देखिए ओला मनी जीप कैश ये आया है, तो इसमें मैंने पेमेंट कर दिया। अगर ए वाला आता है ओला मनी जीप कैश जे, इसमें पेमेंट मत कीजिए, वॉलेट में काउंट होगा। तो इसमें मैंने पेमेंट किया तो मैंने देखा, मैंने जैसे देखिए जीप कैश में मैंने पेमेंट किया वन रुपीज़, ठीक है। उसके बाद सेम प्रोसेस को यूज़ करके मैं, मेरा वन रुपीज़ आ गया, तो मैं एस बी आई कार्ड में फिर ट्रिपल नाइन, क्योंकि वन रुपीज़ पहले मैंने ओला मनी में मेरा था, इसलिए मैं ट्रिपल नाइन वन थाउजेंड का बिल पेमेंट किया। तो देखिए क्या क्या स्पेंड आया है और कौन सा मर्चेंट ओला मनी जीप कैश में मैंने पेमेंट किया था। तो मेरा देखिए यहाँ पे W W Ola cabs dot com इसमें आया है, तो इसमें मुझे फाइव परसेंट मिलेगा। बट मैं आपको जो मर्चेंट बता रही हूँ, अगर आप पहले से ओला में जाके अगर आप यहाँ पे सेव करके रखेंगे आपका Credit Card, जो Credit Card जैसे S B I credit card आप ओला में जाके सेव करके रखिए। सेव करने के बाद उस कार्ड से जब आप पेमेंट करेंगे तो डायरेक्ट आपका मर्चेंट आ जाएगा W W Ola cabs dot com. जैसे मैंने इस मर्चेंट पे पेमेंट किया, कौन सा Credit Card से? S B I cashback credit card से। अगर अभी तक आपके पास S B I cashback credit card नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल रहा है, आपको फाइव परसेंट मिलेगा कोई भी Credit Card का बिल पेमेंट कीजिए। और अगर एस Credit Card है तो फोर परसेंट मिलेगा, अगर ए वाला Credit Card है तो वन परसेंट मिलेगा, ए वाला Credit Card वन परसेंट। तो मैं, मेरे पास तो Cashback Credit Card मुझे फाइव परसेंट मिलेगा। मैं इससे इस वाला Credit Card का बिल पेमेंट कर दिया, बहुत बढ़िया ट्रिक मुझे लगा, तो मैं फाइव परसेंट करके ले रहा हूँ Credit Card का बिल पेमेंट पे। तो मैंने क्या किया, डब्ल्यू ओला कैप्स मुझे अभी ए मार्चन आ गया, मैं इसको स्पेंड कर, इस तरह मैंने थ्री थाउजेंड का भी पेमेंट किया। और देखिए टू थाउजेंड मैंने इस टाइम भी जो Credit Card का स्टेटमेंट मतलब आपके पास आएगा W Ola cabs dot com, इसमें ही आएगा, इसमें five percent, hundred percent, two hundred percent मिलता है इसमें five percent S B I cashback credit card को यूज़ करने के लिए। तो इसीलिए वो ट्रिक के लगा दीजिए जो ट्रिक मैंने बताया। तो जैसे मैंने पेमेंट कर दिया, मेरा पेमेंट हो गया सक्सेसफुल, उस तरह मैं थ्री थाउजेंड किया, देखिए थ्री थाउजेंड मेरा बैंक में इंस्टेंट आ गया। अभी आपको एक सिक्योरिटी बात बताती हूँ, छोटा अमाउंट कीजिए, one thousand, five hundred, one hundred करके कीजिए सबसे बेस्ट। अगर आपका पेमेंट फेल हो जाता है उसके बाद आपको I D F C nodal में मेल करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ता है, क्योंकि आईडीएफसी बैंक को आपको बोलना पड़ेगा, तो आपको मेल करना पड़ेगा। तो इसलिए, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है सारे बैंक के वेबसाइट से ट्रांजैक्शन हो रहा है, तो इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ छोटा अमाउंट इज़ द सेफ. छोटा अमाउंट कीजिए, वन रुपीज़ पहले कीजिए, बाद में जैसे मैंने वन रुपीज़ का मेरा टू थाउजेंड पहले, उसके बाद मैंने वन थाउजेंड गया हो गया, टू थाउजेंड हो गया, थ्री थाउजेंड हो गया, इस तरह मैंने किया। और एक कार्ड यूज़ कीजिए, जो मर्चेंट मैं जो ट्रिक बताया वो ट्रिक पहले ओला मनी में वन रुपये पहले आपका कार्ड को सेव कर दीजिए, उसके बाद पेमेंट कीजिए, तो आप देखेंगे आपको डायरेक्ट ये मर्चेंट आ जाएगा। इसी मर्चेंट पे पेमेंट कीजिए, आपको फाइव परसेंट गारंटी के साथ मिलेगा। अगर वीडियो फर्स्ट टाइम लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।